I am Shambhu Kumar और आपका अपना यूट्यूब चैनल welcome Chemisty में आपका welcome है। तो चलिए आज हम अपना अगला लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। तो पिछला लेक्चर में जितना भी सारा क्वेश्चन और थ्योरी को पढ़ा, तो आज हम उसी के बेसिस पर आगे बढ़ते हैं और आज हम फिर अपना अगला लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। तो एक बात आप बताना ज़रूरी हो जाता है कि यदि आप इस चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, और यदि आप मेरे साथ लाइव पढ़ना चाहते हैं तो हम एक और चैनल पर पढ़ा रहे हैं जहाँ पर ए आर एजुकेशन हब है चैनल का नाम, आप वहाँ पर भी जा कर के समय ग्यारह बजे ए एम में आप वहाँ पर भी ऑनलाइन क्लास कर सकते हैं, यानी वहाँ पर लाइव आते हैं तो इस प्रकार से आप वहाँ पर भी पढ़ सकते हैं। तो चलिए अब हम अपना अगला लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। तो स्टार्ट करने से पहले तो क्वेश्चन को लिख लेना ही पड़ेगा, क्योंकि आज हम जो आगे चैप्टर को लेकर के बढ़ेंगे तो इसमें सबसे पहले क्वेश्चन को ही डिस्कस करना, यानी न्यूमेरिकल को ही बनाना। तो चलिए हम लिख लेते हैं क्वेश्चन को। Calculate the mass of CO2 gas, CO2 gas obtained on heating, obtained on heating 10 gram CaCO3। Question में क्या पूछा कि calculate the mass of CO2 gas obtained on heating 10 gram CaCO3। यानी इसमें CO2 gas का क्या पूछा है, मास पूछा है कि CO2 gas का मास क्या होगा, और यहाँ पर जो दिया है वह क्या है, 10 ग्राम CaCO3। तो यदि हम इसका पहले रिएक्शन को लिख लेते हैं कि इसको हीटिंग करने के बाद CaCO3 को हीट करने के बाद या टूटने के बाद क्या क्या बनेगा, तो यदि हम उसको देख लेते हैं तो इस प्रकार से हमें आसानी होगा कि आगे क्वेश्चन को बढ़ाने में। तो इसका हम पहले क्या करेंगे, इसका रिएक्शन को पहले लिख लेते हैं कि क्या होना चाहिए और नहीं होना चाहिए। तो यदि हम इसको हीट करते हैं, CaCO3 किसमें है, सॉलिड में है, और यदि हम इसको हीट करेंगे तो क्या होगा, किसमें टूटेगा, CaO solid plus CO2 gas में टूटेगा। किसमें टूटेगा, CaCO3 को जब हम हीट करेंगे तो CaO solid plus CO2 gas में टूटेगा। अब यदि हम आप बात कर लेते हैं इसका मास का, तो CaCO3 का मास कितना होना चाहिए, इसका मास डायरेक्ट हो जाएगा मोलर मास 100 ग्राम और CO2 का सी ओ टू का क्या होगा, 44 ग्राम। तो अब हम इसका हमने देख लिया। तो यदि हम बात कर लेते हैं किसमें, मोल मेथड में बात करेंगे तो मोल मेथड में बात करेंगे, फिर इसका एक ट्रिक कभी देखेंगे। तो यदि हम बात कर लेते हैं कि यहाँ पर जो दिया गया है 10 ग्राम सी ए सी ओ थ्री, तो इसका 100 ग्राम सी ए सी ओ थ्री से जो बना वाह कितना बनेगा सी ओ टू, यानी 100 ग्राम से जो सी ओ टू बनेगा वह कितना बनेगा, 44 ग्राम सी ओ टू कितना बनेगा। इसका 100 ग्राम से सी ए सी ओ थ्री का 100 ग्राम से इसका कितना बनेगा, 44 ग्राम। अब यदि हम बात कर लेते हैं 1 के लिए, तो 1 के लिए बात करेंगे तो कितना हो जाएगा, 44 डिवाइडेड बाय कितना हो जाएगा, 100 ग्राम। 44 डिवाइडेड बाय 100 ग्राम। अब जब हम बात कर लेते हैं किसका, 10 ग्राम का, इसको आप एक एक नियम जानते होंगे यूनिट में, यूनिट मेथड आप इसको 5 क्लास में सही पढ़ने का स्टार्ट कर दिए होंगे मैथ में। तो इस प्रकार से यहाँ पर जो लेकर के चल रहे हैं वह कौन सा मेथड है, यूनिट मेथड है। तो इस प्रकार से हम लेकर के आगे बढ़ सकते हैं। अब यदि हम बात करते हैं किसका, 10 ग्राम का, 10 ग्राम का जब बात करेंगे तो कितना हो जाएगा, 44 डिवाइडेड बाय 100 इंटू 10। इसको सॉल्व करने के बाद कितना आना चाहिए, एक जीरो से एक जीरो कटेगा, 10 से डिवाइड होगा तब क्या होगा, 4 पॉइंट कितना हो गया इसका आंसर, 4.4 ग्राम। अब यदि हम इसको एक और ट्रिक के द्वारा देखेंगे तो आप इसको तुरंत अपने कॉपी पर छापे, उसके बाद में फिर हम लेकर के आगे बढ़ेंगे। अब इसको यदि हम किससे बात करेंगे, मोल मेथड द्वारा यदि हम बात करेंगे तो इसका मान लेते कि 1 मोल कितना है, सी ए सी ओ थ्री से कितना बना, 1 मोल सी ओ, और इससे बना 1 मोल सी ओ टू। अब यदि हम सी ए सी ओ थ्री का मोलर मास को निकाल लेते हैं, मोलर मास, और उसके बाद में हम कैलकुलेट करेंगे क्या, नंबर ऑफ मोल कैलकुलेट करेंगे, तो number of mole, number of mole को देखेंगे तब क्या हो जाना चाहिए, गिवन मास बटे मोलर मास कितना होगा, 0.1 मोल, कितना हो जाना चाहिए, 0.1 मोल होगा। अब यदि हम इसको लेकर के आगे बढ़ेंगे कि इसका 0.1 मोल से 1 मोल से कितना बना, जीरो पॉइंट वन मोल बना है। अब यदि इसका बात कर लेते हैं कितना ग्राम से, कार्बन का ग्राम कितना होता है, मोलर मास इसका हो जाता है फोर्टी फोर ग्राम। तो zero point one into forty four कितना हो जाएगा, फोर पॉइंट फोर ग्राम। इसका भी क्या हो जाएगा, फोर पॉइंट फोर ग्राम आंसर। यदि हम दूसरा क्वेश्चन को लेकर के बात करते हैं तो अब हम आगे दूसरा क्वेश्चन पर भी बढ़ते हैं, क्वेश्चन को भी लिख लेते हैं। चलो अगला क्वेश्चन को भी हमने लिख लिया। तो इसमें यदि हम देखेंगे तो क्या पूछा है इसमें, इसमें पूछा कि calculate the mass of N A two C O three produce N A H C O three, volume of C O two gas obtain, obtain one heating सोलह point eight gram N A H C O three. यानी N A H C O three को जब हीट किया जाता है कितने ग्राम के साथ, सोलह पॉइंट एट ग्राम के साथ, तो इसमें प्रोड्यूस होता है प्रोडक्ट, उसका मास निकालने को बोला। तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, फिर वही फंडा को यूज करेंगे जो फिर क्या करना था उसमें हम किए थे। तो यदि हम इसमें देख लेते हैं कि N A H C O three को जब हम हीट करेंगे तो किसमें टूटेगा, N A two C O three plus C O two plus H two में टूटेगा। अब एच टू में टूटेगा तो इसमें मास किसका पूछा है, N A two C O three का प्रोड्यूस मास, मास पूछा है। तो इसमें यदि हम इसको आगे लेकर के चलते हैं तो क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले इसका नंबर ऑफ मोल निकाल लेते हैं। तो नंबर ऑफ मोल बराबर कितना हो जाएगा, इसका मास दिया हुआ है सिक्सटी पॉइंट एट ग्राम और इसका मोलर मास कितना हो जाएगा एट्टी फोर ग्राम, यानी कितना बचेगा जीरो पॉइंट टू ग्राम, यानी जीरो पॉइंट टू मोल। कितना बचा इसका जीरो पॉइंट टू मोल। अब यदि हम इसको आगे लेकर के बढ़ते हैं तब क्या करेंगे, अब फिर हम वही मेथड को लेकर के यूज करेंगे, किसका, मोल मेथड को लेकर के यूज करेंगे। तो मोल मेथड को यूज करेंगे तो इसका यहाँ पर अभी मान लेते हैं कि वन मोल से, मोल से इसका कितना बना वन मोल और इसका भी वन मोल। अब इसका यदि टू मोल से देखते हैं, इसका टू मोल से कितना बना, इसका वन मोल बना और इसका वन मोल बना। तो यदि हम वन मोल का बात कर लेते हैं तो क्या हो जाएगा वन बाय टू, क्या हो जाएगा वन बाय टू मोल। अब हम वन बाय टू मोल का जब बात किए तो इसमें इसका जो नंबर ऑफ मोल निकला हुआ कितना निकला था जीरो पॉइंट टू मोल। तो यदि हम जीरो पॉइंट टू मोल का बात करते हैं तब क्या हो जाएगा one by two into zero point two mole, कटेगा तो क्या होगा जीरो पॉइंट वन मोल इस प्रकार से इसका क्या हो जाना चाहिए, जीरो पॉइंट वन मोल इसका आंसर हो जाएगा फाइनल आंसर। और इस प्रकार से हम अपने लेक्चर को भी आगे लेकर के हमेशा बढ़ते रहेंगे, तब तब तक आप मेरे चैनल के साथ बने रहे। और ज़्यादा और फिलहाल हमने जो चैप्टर स्टार्ट किया है एटॉमिक स्ट्रक्चर, वहाँ पर भी न्यूमेरिकल लगभग लगभग जेईई मेंस का चल रहा है, तो आप वहाँ पर भी पढ़ सकते हैं इसमें इसी चैनल पर welcome Chemisty में। तो आप दोनों के साथ बने रहें। और हमें उम्मीद है कि इस कोरोना महामारी के कारण आप सबका जो पढ़ाई है और लगभग लगभग डिस्टर्ब ही हो रहा है, जितना भी सारा हो रहा है ऑनलाइन क्लास ही चल रहा है। तो इस प्रकार से आप घर बैठे ही ऑनलाइन क्लास कीजिए, क्योंकि ऑनलाइन क्लास यूट्यूब पर सारी व्यवस्थाएं हैं। जैसे बहुत सारे ऐसे यूट्यूब चैनल है जो आप वहां पर भी जा कर के पढ़ सकते हो और इस चैनल के साथ भी जुड़ के रह सकते हैं। तो इस प्रकार से हम अपने लेक्चर को यहीं पर क्या करते हैं, एंड करते हैं।